So welcome to the channel guys और मैंने अभी अभी एक ब्रांड न्यू ट्रेलर चेक किया है Thalaivi, जो लेट जयललिता जी के लाइफ के ऊपर बेस्ड है और उनका रोल प्ले करती हुई नज़र आ रही है इस फिल्म में Kangana Ranaut. तो ये ट्रेलर मैंने अभी देखा and the trailer is looking really good, जो कि एक, एक बायोपिक से हम एक्सपेक्ट करते हैं कि उस इंसान की लाइफ हमें बताई जाए, डिटेल्स पता चले। तो इस ट्रेलर को देखने के बाद फ़िलहाल तो ऐसा लग रहा है कि ये फिल्म अच्छी हो सकती है। अ, जैसा कि हम जानते हैं जो जयललिता जी थी वो 1960s के टाइम पे साउथ की एक बड़ी एक्ट्रेस थी, काफ़ी फेमस एक्ट्रेस थी। उन्होंने कुछ बहुत ही बेहतरीन, करीबन 100 से ज़्यादा बढ़िया फिल्में की और उसके बाद वो पॉलिटिक्स में आ गई थी और फिर वहाँ से उनका सफ़र पॉलिटिक्स में बहुत ही लंबा चला। वो 6 बार तमिलनाडु की चीफ मिनिस्टर भी रह चुकी हैं और 2016 में उनकी डेथ हुई थी। तो उनकी लाइफ एक काफ़ी मतलब रोलर कोस्टर और एक you know larger than life रही है। तो अब उस, अ, किरदार को पर्दे पे उतार रही हैं Kangana Ranaut और, अ, जितना इस ट्रेलर में दिखाया है, अ, आधा से कम हिस्सा दिखाया है उनकी फिल्मी लाइफ के बारे में, जो कि शुरुआत है ऑब्वियसली कि वो जब एक्ट्रेस थी तो जो उनका लुक है वो सब कुछ, और उसके बाद ट्रेलर डायरेक्ट फोकस करता है उनकी पॉलिटिकल लाइफ पे, जो कि सीरियस है और सबसे मेन वही रहा है उनकी लाइफ का हाईलाइट। और किस तरह से वो बीइंग अ फीमेल ऑब्वियसली, जो मेल डोमिनेटेड सोसाइटी है जो आज भी है, तो उस वक्त पे उस ज़माने में तो और बुरी हालत थी और, और भी ज़्यादा था। तो उस टाइम पे एक फ़ीमेल का राइज करना, वो भी पॉलिटिक्स जैसे फील्ड में, और चीफ मिनिस्टर बन जाना, अपना एक रुतबा खड़ा करना, एक अपनी प्लेस बनाना, वो कोई छोटी बात तो है नहीं, जिनके, जिसके कारण जयललिता को याद किया जाता है, जाना जाता है। तो उनकी पोर्ट्रेयल की अगर मैं बात करूँ तो Kangana Ranaut is looking good. अ, जैसा कि हमने पिछले कुछ पिक्चर्स भी उनकी लीक हुई थी काफ़ी पहले ही, तो उसमें जो प्रोस्थेटिक्स वगैरह से I guess use किया गया, उनकी थोड़े, अ, गाल वगैरह मोटे किए गए, जो लुक है जयललिता वाला, उनके बाल जिस तरह से स्टाइल्ड हैं, तो वो हमें ट्रेलर के एंड में नज़र आता है। जो ओल्ड जयललिता थी, जो लोगों के दिमाग में ज़्यादा फ्रेश है, वो लुक इन्होंने काफ़ी बढ़िया तरीके से अचीव किया है। और उसके पहले का भी जो लुक है, अगर मैं लुक की बात करूँ तो, तो उस पर Kangana Ranaut सही लग रही है और जो बोलने का तरीका है, जो स्टाइल है, वो सब कुछ भी बढ़िया लग रहा है। और फिल्म के पर्सपेक्टिव में अगर सिर्फ फिल्म की बात करी जाए, ट्रेलर किस तरह का है, तो ट्रेलर भी अच्छा लग रहा है। कुछ ज़्यादा एक्स्ट्रा ड्रामा या फिर जो चीज़ नीडेड नहीं थी, जो पार्ट नीडेड नहीं था, स्टोरी नीडेड नहीं है, वो नहीं दिखा रहे हैं। पॉइंट टू पॉइंट बात इसमें मुझे लग रहा है। ऑब्वियसली जो उनकी फिल्मी लाइफ थी वो उसमें दिखा रहे हैं, तो उसमें कुछ गाने वगैरह भी यूज़ होंगे ही ऑब्वियसली, बट उसके बाद फिल्म सीरियस हो जाती है अकॉर्डिंग टू this trailer. अगर मैं सिर्फ ट्रेलर की बात कर रहा हूँ अभी फ़िलहाल तो, तो अगर हम ट्रेलर से ही जाएँ तो फिल्म अच्छी हो सकती है, ये फ़िलहाल उम्मीदें बन रही हैं and this is looking good. तो I don't think कि यहाँ पे कुछ मेस्ड अप होगा। Obviously Kangana Ranaut, we all know she is a great actress, तो परफॉर्मेंस वाइज तो हमें डिसअपॉइंटमेंट नहीं मिलेगा और ट्रेलर ही देख के काफ़ी हद तक ये चीज़ क्लियर हो चुकी है। और बाकी लेट्स सी कि किस तरह से ये इस स्टोरी को प्रेजेंट करते हैं, जिस तरह से ट्रेलर में इन्होंने कट टू कट दिखाया है, क्या यही शार्पनेस वो फिल्म में भी रखेंगे कि नहीं, तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा। सो ये था मेरा रिव्यू, छोटा सा रिएक्शन ऑन दिस ट्रेलर। और आपने भी अगर ये ट्रेलर देख लिया तो अपने भी व्यूज़ ज़रूर शेयर करिए। मिलता हूँ मैं आपसे अगली वीडियो में, टिल then bye bye.